नमस्कार दोस्तों, 25 नवंबर 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस और EditorialAnalysis में आपका स्वागत है। कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है? तो पहली न्यूज़ की सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्वेश्चन किया है कि भैया इतनी लाइटनिंग स्पीड से कैसे आपने गोयल साहब का अपॉइंटमेंट कर दिया एज एन इलेक्शन कमिश्नर। ये न्यूज़ क्या है? न्यूज़ तो मैंने खैर कल आपको बता दी है। कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं केंद्र की सरकार से। वो वैकेंसी जो पिछले 5-6 महीनों से बनी हुई थी, 24 घंटे में अपॉइंटमेंट हो गया, तो कौन से प्रेमाइस पे हुआ, क्या वेटिंग हुई? तो ये क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बोला है कि दुनिया में ग्लोबल स्लो डाउन के चलते इंडिया के एक्सपोर्ट जरूर कम हो रहे हैं, बट हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी में इतनी ताकत है कि हम अपनी इकोनॉमी को डोमेस्टिकली बढ़ा सकते हैं। ये क्या है, इसको देखेंगे। अनएम्प्लॉयमेंट रेट गिरा है, ये पीरियोडिक लेबर, अ, जो सर्वे है वो बता रही है, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, ये पीएलएफएस के जो, जो भी आपकी फाइंडिंग्स इसकी बात करेंगे। फिर सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने नोटिफाई किए हैं ड्राफ्ट एयरपोर्ट सिक्योरिटी रूल्स 2022, इसके बारे में बात करेंगे। और ओडिशा की कुटिया कोंध ट्राइब किस प्रकार से मिलेट्स की खेती कर रही है ओडिशा के अंदर, ओडिशा की सरकार क्या-क्या कर रही है मिलेट्स की खेती को बढ़ाने के लिए, इसके बारे में बात करेंगे। फिर एडिटोरियल्स में कौन-कौन से एडिटोरियल हैं, तो Ukraine right wingers and crisis of democracy, basically थोड़ा आप कह लो आइडियोलॉजिकली ड्रिवन आर्टिकल है। स्वीडन में रिसेंटली ये जो सरकार में चेंजेस हुए हैं और ये स्वीडन ने जो नाटो में मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया है, इसका क्या मतलब है, कैसे राइट विंग एजेंडा दुनिया भर में जीत रहा है और लेफ्ट विंग एजेंडा की इंपॉर्टेंस कम हो रही है, इसके बारे में बात की गई, इसको देखेंगे। फिर ओवर द टॉप जो, अ, प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जैसे फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजन हो गया, ये ओटीटी प्लेटफॉर्म है, व्हाट्सएप हो गया, आपका यूट्यूब हो गया, ये भी एक प्रकार का ओटीटी प्लेटफॉर्म है। तो इसको इंक्लूड किया जा रहा है ड्राफ्ट टेलीकॉम बिल में, क्या ये सही है, इसके बारे में बात करेंगे। नॉर्थ ईस्ट में जो डिस्क्वाइट है इसके बारे में बात करेंगे। अभी रिसेंटली 22 नवंबर को कुछ लोगों की जान चली गई, ओपनिंग स्टांस करके एक आर्टिकल, इसको डिस्कस करेंगे। और एक आर्टिकल है the challenge of dressing without knowing where to go, मतलब रिपोर्टर्स जब अपनी रिपोर्टिंग करने जाते हैं तो वहां पे क्या अटायर पहनना चाहिए, क्या नहीं पहनना चाहिए, इस बात को लेके जर्नलिस्ट कितना सोचते हैं, कितना वो जरूरी है, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं। तो ये भी एक दो मिनट में देख लेंगे। तो इतने आर्टिकल्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। Telegram Group जरूर ज्वाइन करिए दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे डेली के बेसिस पे क्विज वगैरह अपलोड होते हैं, उस क्विज के शॉर्ट सॉल्यूशंस आपको मिल जाते हैं, समय समय पे आपको कुछ वीडियोस मिल जाएंगी जनरल स्टडीज से रिलेटेड, आपके रिवीजन से रिलेटेड, तो वो एडिशनली आपको मदद कर देंगे आपकी प्रिपरेशन में। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, take a rain check. Take a rain check मतलब किसी भी चीज को उतना ज्यादा सीरियसली मत लेना। होता है ना कि आपका कहीं जाने का प्रोग्राम होता है और वेदर फोरकास्ट करना पड़ा, पानी बरस गया तो आप गए ही नहीं, तो क्या हो गया, take a rain check. Rain check मतलब कि ओवरऑल किसी चीज के ऊपर बातचीत हो रही है और आपका वहां जाने का प्लान है, लेकिन आप उसको उतना सीरियसली नहीं ले रहे हो क्योंकि किसी और चीज की वजह से उसे कैंसिल किया जा सकता है। ठीक है भाई, आगे आ जाते हैं।
अच्छा, वीडियो को लाइक जरूर करिए दोस्तों, इस वीडियो के एंगेजमेंट को यूट्यूब में बढ़ाने के लिए। GS paper 2, judiciary constitutional bodies, Supreme Court questions lightning speed of election commission appointment. देखिए यहाँ पे जस्टिस के एम जोसेफ साहब जो कि कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को लीड कर रहे हैं, वो क्या बोल रहे हैं? The chief election commissioner is a person to be appointed in his own right. You government have made it into a promotion source. You are supposed to appoint a person directly as chief election commissioner. You have made EC a fed, uh, feeder category. EC मतलब election commission. The founding fathers contemplated a chief election commissioner who will hold office for 6 years independently, not as a promotion. अभी हो रहा है ना कि भाई अगर एक इलेक्शन कमिश्नर को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 64 साल की उम्र पे अपॉइंट करोगे तो 65 साल पे रिटायर हो जाएगा एक साल में। तो इतने कम समय के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को क्यों अपॉइंट कर रहे हो? सरकार ने रिस्पॉन्स दिया कि भाई हम इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट करते हैं और वही इलेक्शन कमिश्नर्स बाद में एलिवेट कर दिए जाते हैं as a chief election commissioner. तो यहाँ पे पलट के जोसेफ साहब ये बोल रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के जज कि भैया चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सीधे अपॉइंट करना है, इलेक्शन कमिश्नर्स को फीडर कैटेगरी बना के आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं बनाना है। ये एक व्यू पॉइंट दिया यहाँ पे के एम जोसेफ साहब ने। फिर अरुण गोयल साहब को रिसेंटली जब इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया 23 नवंबर, ये मतलब अभी रिसेंटली कुछ दिनों पहले 23 नवंबर को इसको लेके बहस चल रही थी सुप्रीम कोर्ट में। तो जोसेफ साहब ने ये क्वेश्चन किया है कि भैया 24 घंटे के अंदर अंदर 18 नवंबर को कैसे आपने अरुण गोयल साहब को इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट कर दिया? अरुण गोयल साहब एक ब्यूरोक्रेट है, उन्होंने ब्यूरोक्रेट की कुर्सी से रिजाइन कर दिया, उसी दिन उनको इलेक्शन कमिश्नर की कुर्सी ऑफर की गई, उन्होंने अपॉइंटमेंट एक्सेप्ट भी कर लिया और 2 दिन बाद चार्ज भी ले लिया। तो यहाँ पे जस्टिस के एम जोसेफ साहब अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी से 23 नवंबर को पूछ रहे हैं कि वो फाइल्स हमारे सामने लेके आइए जिसके थ्रू आपने वो प्रोसेस किया है, जिसके थ्रू अरुण गोयल का अपॉइंटमेंट हुआ है एज एन इलेक्शन कमिश्नर। ठीक है ना भाई। और क्या न्यूट्रल और इंडिपेंडेंट मैकेनिज्म आप इस्तेमाल करते हो इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट के लिए, ये भी यहां पूछा है सुप्रीम कोर्ट ने। एक्चुअली में सुप्रीम कोर्ट में पिटिशनर के बिहाफ पे, जो कि इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट प्रोसेस के अगेंस्ट जो पिटिशन डाल रहा है, उसके बिहाफ पे जो एडवोकेट प्रशांत भूषण साहब हैं, तो एडवोकेट प्रशांत भूषण साहब ने यहाँ पे ये बोला कि मिस्टर अरुण गोयल सेक्रेटरी थे सरकार में, उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया और फिर सैटरडे को वो इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट कर दिए गए और मंडे को उन्होंने चार्ज भी ले लिया। तो 24 घंटे के अंदर चीजें हो गई यहाँ पे, मई से लेके नवंबर 18, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 1 2 3 4 5 6 7, ऑलमोस्ट 7 महीने तक वैकेंसी थी। इस वैकेंसी को जब क्वेश्चन किया गया और इसके रिस्पेक्ट में जब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन पहुंची तो एकदम से 18 नवंबर को 24 घंटे के अंदर अंदर एक नया इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हो जाता है। तो क्या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर इस्तेमाल किया गया? ठीक है, आपने अर्जेंट बेसिस पे अपॉइंटमेंट किया, अच्छी बात है, where there is a will there is a way, but 6-7 महीने की वैकेंसी को एकदम से 24 घंटे में भर दिया गया, कौन से प्रोसेस के थ्रू भरा गया?
फिर at the same point of time justice Jose साहब ने यह भी बोला है कि जो अरुण गोयल साहब है, हमने इनकी फाइल्स देखी है, is a brilliant academic record, तो हम उनकी काबिलियत को क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, लेकिन काबिलियत के आधार पर आप ये नहीं कह सकते हो कि वो इंडिविजुअल डोसाइल नहीं होगा। अब ये बहुत बड़ी बात बोली है सुप्रीम कोर्ट में। डोसाइल का मतलब समझते हैं, जो बात मान ले किसी की। जैसे for example someone is docile to me, तो मैं उससे जो भी बोलूँगा तो वो मेरी बात आराम से मान लेगा, मेरे को ज्यादा क्वेश्चन नहीं करेगा। तो डोसिलिटी का मतलब ही होता है तो quality of being quiet and easy to influence, persuade और कंट्रोल। मतलब कि ओवरऑल इनडायरेक्टली जस्टिस जोसेफ ये कह रहे हैं कि मिस्टर अरुण गोयल भले ही एकेडमिक रिकॉर्ड इनका एक्सीलेंट हो, बट सरकार के प्रति ये डोसाइल नहीं होंगे, ये आप कैसे पता करोगे? अब इस कंटेक्स्ट में तो ये भी बोला जा रहा है कि एक इलेक्शन कमिश्नर को ओवरऑल अगर सुप्रीम कोर्ट की कमेटी भी चुनती है तो वो डोसाइल नहीं होगा, इस बात की क्या गारंटी है? गारंटी किसी भी चीज की नहीं होती है। इसीलिए अटॉर्नी जनरल वेंकट रमानी साहब ने पलट के बोला कि भैया जो डोसिलिटी है दिस इज वेरी सब्जेक्टिव, और कौन किसके लिए डोसाइल है ये आपके सोचने के नजरिए पे डिपेंड करता है। फिर at the same point of time Venkat Ramani साहब ने पलट के सुप्रीम कोर्ट के जज आपके जोसेफ साहब को यह बोला कि ऐसा नहीं था कि कोई डोसाइल पर्सन वहाँ पे घूम रहा था अपॉइंटमेंट के लिए और सरकार ने एकदम से पकड़ के उसको अपॉइंट कर दिया। तो मतलब यहाँ पे अटॉर्नी जनरल साहब सरकार को डिफेंड भी प्रॉपर तरीके से कर रहे हैं। फिर आप समझिए, ओवरऑल जब एक इलेक्शन कमिश्नर का अपॉइंटमेंट होता है तो पहले लॉ कमीशन ऑफ इंडिया कुछ ओवरऑल पर्संस के ग्रुप को शॉर्टलिस्ट करता है और उस ग्रुप में से कोई एक नाम यहाँ पे अपॉइंट किया जाता है। तो लॉ कमीशन ने एक पैनल ऑफ चार नाम प्रिपेयर किया था और उसमें से एक नाम अरुण गोयल साहब का पिक किया गया था। तो यहाँ पे जोसेफ साहब ने यह भी पूछ दिया कि लॉ कमीशन ने कौन से क्राइटेरिया के आधार पर ये चार नेम्स को शॉर्टलिस्ट किया था, ये भी हमको बताओ, ठीक है ना। तो कोर्ट ने पूरे के पूरे प्रोसेस को क्वेश्चन किया है कि किस प्रकार से लॉ मिनिस्टर ने, सॉरी लॉ कमीशन नहीं, लॉ मिनिस्टर, मैं लॉ कमीशन गलती से बोल गया हूँ, किस प्रकार से लॉ मिनिस्टर ने पैनल ऑफ फोर पर्सन बनाया, इसको बनाने का क्राइटेरिया क्या था, और इन चार में से अरुण गोयल को चुना गया तो इसको चुनने का क्राइटेरिया क्या था। तो एंटायर डाटाबेस ऑफ डीओपीटी में से ये चार नाम आपने कैसे चुने और चार में से अरुण गोयल को कैसे चुना, ये पूरा प्रोसेस हमको यहाँ पे बताओ, ठीक है। तो इस बात को लेकर अब supreme court versus central government चल रहा है। नियम कानून के हिसाब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर का छह साल का टेन्योर और इलेक्शन कमिश्नर का भी छह साल का टेन्योर, बट ऑब्वियस सी बात है टेन्योर पूरा हो नहीं पाता है, जो कि अपर एज लिमिट है पैंसठ साल की। क्या फाइनल यहाँ पे रिजल्ट आया इस पूरी बहस में ये देखने वाला होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जबरदस्त तरीके से सरकार से क्वेश्चन कर रही है इलेक्शन कमिश्नर के अपॉइंटमेंट में। फिर next GS paper three Indian economy, global slow down may hurt exports but domestic steam to power economy, union finance ministry.
तो भाई देखिए, रिटेल इन्फ्लेशन की बात की जाए, 2022 की शुरुआत में रिटेल इन्फ्लेशन एडिबल ऑयल और फैट की वजह से बढ़ रहा था, चूंकि ये चीज इंटरनेशनल मार्केट में महंगी थी तो इंडिया में महंगे दाम पे इंपोर्ट हो रही थी। और अगर आप देखो तो जून से लेके अब तक जो फूड का डोमेस्टिक कंपोनेंट है उसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ा भी और थोड़ा स्टेबलाइज भी हुआ। यहाँ पे अलग-अलग commodities, cereals, clothing, food, fuel, oil and fats, vegetable. Oil and fats vegetables में आपको बहुत सारे लाल ब्रैकेट 18%, 17% वाला इन्फ्लेशन नजर आ रहा है, 15%। तो कहीं ना कहीं ऑयल एंड फ्लैट्स और वेजिटेबल्स में बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन देखने को मिला है। थोड़ा बहुत वो ठीक भी हो रहा है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री का स्टेटमेंट क्या है। The outlook for India's exports may be dented by global slowdown driven by the confluence of stubbornly high education, uh, inflation, rising borrowing cost and geopolitical tensions. But resilient demand, resilient domestic demand and a reinvigorated investment cycle will push the economy growth and spark a rebound in jobs in coming months. मतलब भले ही ग्लोबल स्लोडाउन के चलते बोरोइंग कॉस्ट बढ़ रही है, उसके चलते चूंकि इंटरनेशनल रेट्स बढ़ गए हैं, जियोपॉलिटिकल टेंशंस के चलते इंडिया के प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है इंटरनेशनल मार्केट में घट गई हो, जिसकी वजह से इंडिया के एक्सपोर्ट्स घट गए हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी ग्रोथ घटेगी। इंडिया की डोमेस्टिक इकोनॉमी बढ़ती रहेगी, चूंकि हमारी growth is not only dependent on export, it is also dependent on local demand. ठीक है भाई। फिर ये बोल रहे हैं कि जो रीसेंट इन्फ्लेशन प्रेशर्स हैं, ओके, ये आए हैं हायर फूड प्राइसेस की वजह से। भाई मिनिस्टर साहब का ये बोलना है कि हम महंगी चीजें इंपोर्ट कर रहे हैं, उसकी वजह से तो इन्फ्लेशन बढ़ ही रहा है, हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी में भी दाम बढ़े हुए हैं, इसकी वजह से भी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए खासकर फूड और वेजिटेबल सेक्टर में जो खरीफ की खेती है उसके आने से ओवरऑल जो आप कह लो ग्रेन्स के, फूड ग्रेन्स के दाम है वो स्टेबलाइज हो जाएंगे, और फूड ग्रेन्स के दाम जब स्टेबलाइज होंगे तो रिटेल इन्फ्लेशन भी घटेगा। अभी तक अप्रैल 2022 से लेके अब तक जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो 7% से ज्यादा रहा है। अक्टूबर में 6.8% था, तो मतलब अक्टूबर में कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन स्टेबलाइज होता नजर आया, जो कि एक अच्छी बात है। फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री का एक और डाटा बताता है कि चीजें सुधर रही हैं, जैसे कि जो नरेगा स्कीम है, मनरेगा स्कीम है, मनरेगा स्कीम के अंदर जो जॉब की डिमांड है वो अक्टूबर के महीने में घटी है। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री बोल रही है एक पॉजिटिव सिग्नल है। क्यों? क्योंकि भैया सितंबर अक्टूबर के महीने में ट्रैक्टर की सेल बढ़ी है, मतलब ज्यादा से ज्यादा लोग फार्मिंग कम्युनिटी में, फार्मिंग ऑक्यूपेशन में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं। चूंकि फूड ग्रेन्स के दाम बढ़े हुए हैं तो लोगों को फार्मिंग ये जो बिजनेस है थोड़ा अट्रैक्टिव लग रहा है। जो क्रॉप एरिया सोन है ये एक्सपेक्टेड है कि आगे आने वाले समय में बढ़ेगा, क्रॉप की पैदावार बढ़ेगी, और चूंकि इंटरनेशनल मार्केट में चीजें महंगी बिक रही हैं तो शायद सरकार को उतना प्रोक्योरमेंट भी ना करना पड़े पीडीएस के अंदर, शायद इतनी नौकरी भी ना बांटने रहे मनरेगा के अंदर, लोग एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व होकर अपना पैसा वगैरह कमाएंगे। इस प्रकार का कुछ सीन यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री सामने रख रही है। हालांकि बहुत सारे एक्सपर्ट्स इसको अपने डाटा के बेसिस पे काउंटर भी कर देंगे।
फिर अगर आप देखो फरवरी 2021 से लेके अब तक लगातार इंडिया के एक्सपोर्ट्स बढ़े हैं। अक्टूबर 2022 में इंडिया के एक्सपोर्ट्स घटे थे, उसका रीजन हाई इन्फ्लेशन है, बोरोइंग कॉस्ट है। अब इंडिया के कंपैरिजन में चाइना की बात करो तो चाइना के एक्सपोर्ट्स भी लगातार मई 2020 से बढ़ रहे थे, लेकिन अक्टूबर 2022 में घटे हैं। रीजन बीइंग कि चाइना में एक बड़ा लॉकडाउन लगा था ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। ठीक है भाई, अब कोविड नाइन्टीन के रिस्ट्रिक्शंस हट गए हैं इंडिया के अंदर, तो कहीं ना कहीं बिजनेस गेन्स मिलेंगे फर्म्स को। फेस्टिवल सीजन आने वाला है तो उसकी वजह से जो सेल मोमेंटम है वो बढ़ेगा यहाँ पे। मनरेगा के अंदर जो वर्क की डिमांड है वो मई 2022 के बाद से घटी है। अब सरकार ये बोल रही है कि मई 2022 के बाद से जो मनरेगा के अंदर जॉब की डिमांड है वो इसलिए घटी है क्योंकि लोगों को दूसरी जगहों पे नौकरियाँ मिल रही हैं, जबकि राज्य की सरकारों का और जो राज्य ये गवर्नमेंट के क्रिटिक्स है, केंद्र की सरकार के जो क्रिटिक्स हैं, उनका ये बोलना है कि मनरेगा के अंदर डिमांड इसलिए घट रही है क्योंकि सरकार ने सही समय पे पुराने मनरेगा वर्क के पेमेंट रिलीज नहीं किए हैं। कई बार ऐसा होता है कि वो लेबर जो मनरेगा के अंदर काम करते हैं वो अपने बायो फ्रेंडली बायोमेट्रिक्स ना दे पाने की वजह से, एक प्रॉपर इंटरनेट कनेक्शन ना ले जाने की वजह से, नॉर्मल डिप्लोमेटिक हर्डल्स की वजह से टाइम पे अपने जॉब की तनख्वाह नहीं पा पाते हैं। तो चूंकि उनको पता है कि हम काम कर भी देंगे तो भी हमारी पेमेंट कई महीनों तक नहीं आएगी, इसलिए मनरेगा का काम उनको अपील नहीं करता। और कई बार ऐसा होता है कि दिन की दिहाड़ी मजदूर एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर ज़्यादा पैसा दे देता है और मनरेगा के अंदर सरकार कम पैसा देती है। तो अलग-अलग आप कह लो यहाँ पे व्यू पॉइंट्स है, सरकार का एक अलग व्यू पॉइंट है और जो सरकार के क्रिटिक्स हैं उनका भी मैंने आपको व्यू पॉइंट बता दिया, वो यहाँ नहीं लिखा हुआ। ठीक है भाई, तो ये सब चीज़ें हैं। बट फाइनेंस मिनिस्ट्री इस बात को एक्सेप्ट कर रही है कि जो ग्लोबल इकोनॉमी है इसमें इस समय पे टर्बुलेंस है, मैक्रो इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी अभी बनी हुई है, आगे आने वाले समय में क्या अननोन एक्टिविटी होगी हमें पता नहीं। स्टैगफ्लेशन का रिस्क अभी भी परसिस्ट करता है। स्टैगफ्लेशन क्या होता है? स्टैगफ्लेशन मतलब एक कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो, वहां पे नौकरियां ज्यादा बने ना और उसके साथ साथ महंगाई बढ़ती रहे, तो इसको आप बोलते हो स्टैगफ्लेशन। और स्टैगफ्लेशन के चांसेस बन रहे हैं क्योंकि देखिए पॉलिसी रेट्स बढ़ाए गए हैं दुनिया भर में, उसके बावजूद भी इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है। अब पॉलिसी रेट्स बढ़ने की वजह से मार्केट में लिक्विडिटी कम है तो इकोनॉमिक ग्रोथ थोड़ी धीमी हो रही है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ धीमी है, लोगों को नौकरियां मिल नहीं पा रही क्योंकि बिजनेस ज़्यादा धंधा खोल नहीं रहे और उसके साथ साथ महंगाई बढ़ रही है, तो स्टैगफ्लेशन जैसी कंडीशन तो देखो बनती नजर आ रही है। ठीक है, फिर next GS paper three, unemployment rate dips marginally to 7.2% in July September survey. तो भैया यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अर्बन इलाकों में, वैसे ये जो सर्वे कंडक्ट की गई है इसका नाम है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, इसको कंडक्ट किया गया है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा।
तो इस पर्टिकुलर सर्वे का यह बोलना है कि अर्बन इलाके में जो लोग रहते हैं जिनकी उम्र 15 साल से ज्यादा है, उनका अनएम्प्लॉयमेंट रेट जुलाई से सितंबर 2022 के टाइम पीरियड में 7.2% हो गया। ये एक साल पहले जुलाई सितंबर 2021 में 9.8% था और पिछले क्वार्टर में जुलाई अगस्त सितंबर वाले से जो पहले क्वार्टर है अप्रैल मई जून वाला, उसमें 7.6% था। अभी के लिए अनएम्प्लॉयमेंट रेट जुलाई सितंबर 2022 में 7.2% है। फिर आगे देखिए क्या, अनएम्प्लॉयमेंट रेट ये जुलाई सितंबर 2022 में मेन के लिए है 6.6%, वुमेन के लिए है 9.4%। जुलाई से सितंबर 2021 में ये था 9.3% मेन के लिए और 11.6% वुमेन के लिए। तो अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो होता क्या है? Percentage of persons unemployed among the persons in the labour force. तो लेबर फोर्स में जो लोग हैं जो एक्चुअली में काम करने के कैपेबल है, उसमें से भी जितने लोगों के पास नौकरी नहीं है उससे आप कैलकुलेट करते हो अनएम्प्लॉयमेंट रेट। फिर अगला मैट्रिक है worker population ratio. Worker population ratio क्या है? Percentage of employed persons in the population, मतलब पॉपुलेशन में कितने परसेंटेज ऑफ पर्संस एम्प्लॉयड है, इसको आप बोलते हो W P R, worker population ratio. तो it is defined as a percentage of employed persons in the population. W P R urban इलाकों में 15 साल से ज्यादा की उम्र वाले लोगों के लिए कितना है? जुलाई से सितंबर 2022 क्वार्टर में यह है 44.5%। करस्पॉन्डिंग पीरियड जुलाई सितंबर 2021 में था ये 42.3%। अप्रैल से जून 2022 वाले क्वार्टर में था ये 43.9%। ठीक है ना भाई। अगर मेन और वुमेन के लिए अगर आप क्लासीफाई करो तो 2022 जुलाई सितंबर में मेन के लिए वर्कर पॉपुलेशन रेट है 68.6% मेन के लिए और वुमेन के लिए 19.7%। और यही चीज जुलाई सितंबर 2021 में थी 66.6% फॉर मेन और 17.6% फॉर वुमेन। फिर एक और मैट्रिक है यहाँ पे labour force participation rate. This is defined as a percentage of persons in the labour force who are working और सीकिंग और अवेलेबल फॉर वर्क। मतलब जो लेबर फोर्स है, लेबर फोर्स मतलब जो लोग काम करना चाहते हैं उस एज ब्रैकेट में आते हैं, तो उसमें से कितने लोग काम कर रहे हैं या काम ढूंढ रहे हैं, इसको आप बोलते हो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट। तो काम कर रहे हैं या ढूंढ रहे हैं या अवेलेबल फॉर वर्क है, आप काम ऑफर करोगे तो करेंगे। तो ये जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है ये कितना है? तो 15 साल से ज्यादा की उम्र के लोगों के लिए जुलाई से सितंबर 2022 में 47.9% था और यही जुलाई सितंबर 2021 में 46.9% था और अप्रैल से जून 2022 में 47.5% था। ठीक है ना भाई। और यही एल एफ पी आर आदमी मेन के लिए था 73.5 पर, 73.4%, वुमेन के लिए 21.7%। 2021 में नंबर था 73.5% और 19.9% अशोका यूनिवर्सिटी के डाटा के हिसाब से। अब अशोका यूनिवर्सिटी का centre for economic data and analysis एक आप कह लो you know सर्वे भी करा रहा है कि क्यों ये जो L F P R rate है ये वुमेन के लिए गिरता चला जा रहा है। एजुकेशनल अटेनमेंट वुमेन की बढ़ रही है, but at the same point of time labour force periodic rate आपका वुमेन के लिए घट क्यों रहा है? तो उसकी एक सिंपल वजह है कि वुमेन एजुकेशन कर लेती हैं, बट सोशल फैक्टर्स के चलते मैरिज के बाद उनसे एक्सेप्ट किया जाता है, एक्सपेक्ट किया जाता है कि तुम घर का काम करो, ओवरऑल कमाने वाला काम मेल करेंगे। तो भले ही वुमेन के एजुकेशनल इंडिकेटर्स बेटर हो रहे हैं, बट कहीं ना कहीं सोशल प्रेजुडाइज के चलते वुमेन को अभी भी इंडिया के अंदर सफर करना पड़ता है, ठीक है ना। तो ये जो पीरियोडिक लेबर फोर्स, अच्छा मैं आपको अभी जितने मैंने आपको ये इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बताए हैं ना, इनके नोट्स बनाने की देखिए आपको जरूरत है नहीं, क्योंकि ये क्वार्टर वाइज फिगर्स हैं। National statistical office labour force survey से ये फिगर्स निकाले हुए हैं, ठीक है ना। और अशोका यूनिवर्सिटी की centre for economic data analysis ने एक इनिशिएटिव चलाया था यह पता करने के लिए कि वुमेन का पार्टिसिपेशन एल एफ पी आर में इतना कम क्यों। तो भले ये फिगर आपके गवर्नमेंट एजेंसी के हैं, बट इनको अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट मत करिए। रीजन बीइंग ये फिगर्स हर एक क्वार्टर में बदलते हैं, बस समझने के पर्सपेक्टिव से ठीक है, आपको समझ में आना चाहिए कि मैं आपको डाटा जो समझा रहा हूँ वो है क्या। तो भाई देखिए, लेबर फोर्स डाटा समय समय पे हमारे पास अवेलेबल हो सरकार की पॉलिसीज वगैरह बनाने के लिए, प्लान करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए, इसीलिए periodic labour force survey conduct कराई जा रही है अप्रैल 2017 से। इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट अनएम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर्स को निकाला जाता है। एक है वर्कर पॉपुलेशन रेशियो, एक है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, एक है अनएम्प्लॉयमेंट रेट। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जवाब मैं पहले के एडिटोरियल्स में और करंट अफेयर्स में और इनफैक्ट अपनी रमेश सिंह की इकोनॉमी की सीरीज में बहुत डिटेल में दे चुका हूं। What is the difference between worker population ratio, L F P R और अनएम्प्लॉयमेंट रेट? आप अपने दिमाग पे जोर डालिए, ऑनलाइन रिसर्च करिए और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Let's see कौन सबसे अच्छा यहाँ पे जवाब दे पाता है। ओके, ये आपकी खुद की नॉलेज एनहांसमेंट के लिए है और अगर आप जवाब लिखोगे तो बाकी पढ़ के भी कुछ ना कुछ यहाँ पे सीखेंगे। तो इस प्रकार की एक्सरसाइजेस में थोड़ा सा विलफुली पार्टिसिपेट करिए, इससे आपकी खुद की नॉलेज बढ़ती है। हालांकि मुझे पता है कि इस प्रकार की एनालिटिकल चीज़ों में ज़्यादा लोगों का दिमाग दौड़ता नहीं है, लोग ईजी एजुकेशन चाहते हैं, बट एजुकेशन और अंडरस्टैंडिंग कभी ईजी नहीं होती, उसमें बहुत मेहनत लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। GS paper two, government policies and intervention. Civil aviation ministry notifies draft aircraft security rules 2022। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने नोटिफाई किए हैं ड्राफ्ट एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी रूल्स 2022, जिसके चलते जो एविएशन सिक्योरिटी रेगुलेटर है, bureau of civil aviation security, इसको ये ताकत मिल गई है कि ये पेनाल्टी इंपोज कर सकता है एयरपोर्ट के ऊपर और एयरलाइंस के ऊपर 1 करोड़ तक की, अगर ये सिक्योरिटी मेजर्स को वायलेट कर रहे हैं। और ये जो ड्राफ्ट एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी रूल्स 2022 निकाले गए हैं, इनको निकालना बहुत ज्यादा जरूरी था। अब बहुत ज्यादा जरूरी क्यों था? क्योंकि देखिए, यूनाइटेड नेशंस के aviation watchdog international civil aviation organisation ने इंडिया के एयरपोर्ट आर्किटेक्चर में कमी निकाली। उन्होंने बोला कि इंडिया के जो 3 रेगुलेटर्स हैं, कौन से 3 रेगुलेटर्स की बात हो रही है? Directorate general of civil aviation, एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो और उसके साथ BCAS, bureau of civil aviation security, इन तीनों रेगुलेटर्स के पास कोई भी स्टैट्यूटरी पावर्स नहीं है। ये बात पॉइंट आउट की किसने? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने। तो इसको पॉइंट आउट करने के बाद पार्लियामेंट लेके आई एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट 2020 सितंबर 2020 में, जिसके चलते बीसीएएस, डीजीसीए और एएआईबी को मिला स्टैट्यूटरी स्टेटस। और इस स्टैट्यूटरी स्टेटस के तहत अब लाना जरूरी हो गया था यहाँ पे एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी रूल। क्योंकि अमेंडमेंट आप ले आए, बट अमेंडमेंट को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने के लिए उसके रूल्स भी तो नोटिफाई करने पड़ेंगे, तो रूल्स अब आए हैं 2022। जैसे जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट था, अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट तो दो साल पहले पास हो गया, बट उसके रूल अब तक नहीं आए। तो technically citizenship amendment act ground level पे इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। लेकिन ये जो एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट एक्ट 2020 था, ये एक्ट था, एक्ट पास हो गया, बट उसके नियम कानून अब आए हैं। अब टेक्निकली ताकत मिल गई है इन स्टैट्यूटरी रेगुलेटर्स को एक करोड़ तक का फाइन लगाने की। इससे पहले रूल्स कौन देखते थे एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी के? एयरक्राफ्ट सिक्योरिटी रूल्स 2011। हालाँकि आपको पता है कि 2011 और 2022 में अब जमीन आसमान का फर्क हो चुका है। पहले जो पेनाल्टी लगाई जाती थी वो कोर्ट के द्वारा लगाई जाती थी और 10 लाख तक की पेनाल्टी कोर्ट इंपोज कर सकती थी। अब एक करोड़ तक की पेनाल्टी इंपोज कर सकते हैं ये तीन रेगुलेटर जिनको स्टैट्यूटरी दर्जा मिल चुका है। तो एक बार ये ड्राफ्ट रूल्स फाइनलाइज हो जाएँगे तो bureau of civil aviation security 50 lakh से एक करोड़ तक का फाइन लगा सकती है एयरपोर्ट के ऊपर, एयरलाइन के ऊपर, अगर ये एयरपोर्ट और एयरलाइन एक प्रॉपर सिक्योरिटी प्रोग्राम को इंप्लीमेंट नहीं करते या प्रिपेयर नहीं करते और अपने ऑपरेशन शुरू कर देते हैं बिना प्रॉपर सिक्योरिटी क्लियरेंस लिए। बड़े बड़े एयरपोर्ट्स के ऊपर एक करोड़ तक का फाइन लगाया जा सकता है अगर ये डिजाइन और लेआउट एयरपोर्ट का in accordance with national civil aviation security programme नहीं बनाने हैं तो। इंडिविजुअल्स ओवरऑल अगर सिक्योरिटी से रिलेटेड दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं करते तो उनके ऊपर एक लाख से लेकर 25 लाख रुपए तक का फाइन लगाया जा सकता है, जिस प्रकार का भी उन्होंने ऑफेंस किया है उस हिसाब से। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल हम यहाँ पे देखा। नेक्स्ट, कुतिया कोंध ट्राइब्स, देखिए millets in the mainstream Kondh tribal community. देखिए क्या है, GS paper one facts for prelims में न्यूज आपको काम आएगी। क्या है ये जो कुतिया कोंध ट्राइब कम्युनिटी है आपकी उड़ीसा की, ये इस समय पे 12 टाइप्स ऑफ मिलेट्स की कल्टीवेशन कर रहे हैं। 2011 में लगभग 5 टाइप ऑफ मिलेट्स की कल्टीवेशन कर रहे थे। 2017 में अगर आप देखोगे तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज किया कि भाई जो मिलेट्स है ना, they are very highly nutritious, climate resilient होते हैं और ट्राइबल सोसाइटी की सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए इन मिलेट्स की अपनी ही इंपॉर्टेंस है। इसलिए उड़ीसा सरकार ने लॉन्च किया मिलेट मिशन 2017 में, ठीक है ना। और इस प्रोग्राम को 2800 करोड़ रुपए 2022 में एलोकेट किए उड़ीसा की सरकार ने।
इस प्रोग्राम के चलते इस समय पे उड़ीसा की 19 डिस्ट्रिक्ट्स में 2 लाख फार्मर्स मिलेट की खेती कर रहे हैं। अब तक 3.23 लाख क्विंटल मिलेट प्रोड्यूस किया जा चुका है। उड़ीसा गवर्नमेंट सेलिब्रेट करती है मांडिया दिवस, मिलेट डे बोलते हैं इसको, 10 नवंबर को क्रॉप को पॉपुलराइज करने के लिए। इनफैक्ट अगर आप देखो तो निर्माण नाम का एक organisation millet network of India से मिलके बुरलांग यात्रा कंडक्ट कराता है लार्ज स्केल के लिए, ताकि मिलेट्स के बारे में जो लोगों की अवेयरनेस है वो बढ़ सके। यहाँ पे बुरलांग फेस्टिवल, बुरलांग यात्रा आपको नजर आ रही है। उड़ीसा के कंधमाल डिस्ट्रिक्ट में लोग ये यात्रा कवर कर रहे हैं मिलेट्स की खेती को सेलिब्रेट करने के लिए। अब कोंधा ट्राइब में ये जो कूतिया कोंधा ट्राइब है, this is one of the primitive sections आप कह लीजिए, जो हिल टॉप पे और वैलीज में जो लोग रहते हैं उनको आप कूतिया कोंधा बोलते हो। फिर कोंधा में जो लोग नदियों के पास रहते हैं, स्ट्रीम्स के पास रहते हैं, उनको आप डोंगरिया कोंध बोलते हो। जिनको प्लेन इलाके में रहते हैं उनको आप देसिया कोंध बोलते हो। तो कोंध कम्युनिटी के तीन सब सेक्शंस आप कह लीजिए। आ जाते हैं एडिटोरियल पॉइंट में, Ukraine right wingers and the crisis of democracy. तो भैया स्वीडन की आप कह लो politics and development at the University of Oslo में पढ़ाते हैं ओले टॉर्नक्विस्ट, प्रोफेसर एमरिटस हैं यहाँ पे पॉलिटिक्स और डेवलपमेंट के। अब ये क्या कह रहे हैं, देखिए रशिया यूक्रेन वॉर को लेके और राइट विंग की जो पॉपुलराइजेशन उसको लेके एक व्यू पॉइंट है यहाँ पे ओले टॉर्नक्विस्ट साहब का, वो व्यू पॉइंट मैं आपको समझाऊँगा। इनका ये बोलना है कि जो स्वीडन है ना, ये स्वीडन भाई सोशल डेमोक्रेटिक थॉट से दूर जा रहा है। ओलाफ पाल्मे जो कि एक समय पे स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने ये बोला कि हम नॉन अलाइनमेंट के सिद्धांत को फॉलो करेंगे और ओवरऑल किसी पर्टिकुलर ग्रुपिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, किसी पर्टिकुलर आइडियोलॉजी का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम पूरी दुनिया में डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी के बेसिक नियम कानूनों को मानेंगे और ओवरऑल इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात करेंगे। तो ये अच्छे अच्छे सिद्धांत ओलाफ पाल्मे ने दे दिए, लेकिन आज की डेट में स्वीडन खुद ओलाफ पाल्मे के इन सिद्धांत को वायलेट कर रहा है। स्वीडन खुद नाटो की मेंबरशिप मांग रहा है। स्वीडन के अंदर जो इलेक्शन कैंपेन है, it is dominated by issues of immigration and crime. Social और सिविक इनइक्वालिटीज पे आज की डेट में उतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। Political agenda, right wing agenda, immigration, इस प्रकार की चीजों पे ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। दो पॉलिटिकल पार्टीज हैं आपकी स्वीडन के अंदर, एक तो है सोशल डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टी, ठीक है ना, और एक है स्वीडिश डेमोक्रेट्स, ये राइट विंग पार्टी है। तो एक लेफ्ट विंग पार्टी हो गई, एक राइट विंग पार्टी हो गई। अब ये जो आप कह लो स्वीडिश डेमोक्रेट्स हैं, स्वीडिश डेमोक्रेट्स इस समय पे स्वीडन के अंदर जीत रहे हैं, अपने कंजर्वेटिव एजेंडा को लेके आगे बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं स्वीडिश एलिमेंट वही कर रहे हैं जो उनके डेनिश कलीग्स ने किया। डेनमार्क में जो हुआ, डेनमार्क में अंदर सोशल डेमोक्रेसी के सिद्धांत को छोड़ के जो राइट विंग एजेंडा कि हाँ भाई हम एंटी मुस्लिम्स हैं, हम ओवरऑल इमिग्रेशन को सपोर्ट नहीं करते हैं, कुछ इस हिसाब से ही कहीं ना कहीं इस समय पे स्वीडन की पॉलिटिक्स भी हो रही है। तो सबसे खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है, इसका सबसे आउटराइट और जो ब्राइट सिग्नल है वो ये है कि भैया नाटो को ज्वाइन करने की बात की है स्वीडन ने। नाटो को ज्वाइन करना मतलब स्वीडन यहाँ पे यूक्रेन को सपोर्ट दिखा रहा है, ठीक है। अब एक तरफ पे आप नाटो को ज्वाइन कर रहे हो और दूसरी तरफ पे आप लिबरल डेमोक्रेसी को बचाने की बात करो, ये दोनों चीजें पॉसिबल नहीं है। रीजन ये है कि अगर आप नाटो को ज्वाइन करोगे तो आपको टर्की के साथ मांडवली करनी पड़ेगी। अब स्वीडन के लोगों का ये मानना है कि टर्की अपनी माइनॉरिटीज के ऊपर अत्याचार करता है, टर्की के अंदर जो कुर्द्स हैं उनके ऊपर अत्याचार करते हैं, तो कुर्द से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनको स्वीडन ने शरण दी हुई है। अब जब स्वीडन ने अप्लाई किया नाटो की मेंबरशिप के लिए तो टर्की अपोज करने लगा, तो स्वीडन यहाँ पे टर्की के साथ बैठ के बातचीत करने लगा। और कल की डेट में कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं, और कहीं ना कहीं स्वीडन ने हामी भर दी है कि ठीक है भाई, ये टर्की के जो कुर्द एलिमेंट है उसको हम सपोर्ट नहीं देंगे। तो ये जो कुर्द सो कॉल्ड डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं जिसको स्वीडन सपोर्ट करता था, टर्की ने नाटो की मेंबरशिप के रिस्पेक्ट में एक शर्त रख दिया स्वीडन के ऊपर कि तुम हमारे इनिमिकल एलिमेंट्स को सपोर्ट नहीं करोगे। तो स्वीडन कहीं ना कहीं अपनी इंटरनेशनल फॉरेन पॉलिसी में एक्चुअली में जो डेमोक्रेटिक और इक्वालिटी और सिविल और सोशल इक्वालिटी के सिद्धांत को फॉलो करता था, शायद नहीं फॉलो करेगा। वो खुद अब एक नाटो ग्रुपिंग का पार्ट बन जाएगा, रीजन बीइंग कि वो खुद थ्रेटेंड फील कर रहा है। फिर दुनिया भर के व्यू पॉइंट्स दे रखे हैं कि किस प्रकार से ग्लोबल डिसेंशंस के चलते इंटरनल क्राइसिस और इंटरनल आप कह लो डिसेंशंस के चलते पूरी दुनिया में जो राइटिस्ट पार्टीज हैं वो ताकत में आ रही हैं। पुतिन के जो जार वाले जो ड्रीम्स हैं उसके चलते यूरोप में एक बहुत बड़ा वॉर लड़ा जा रहा है। ब्राजील में ये जो जेयर बोल्सोनारो ताकत में आया, फिलीपींस में जो ये फर्डिनेंड मार्कोस ताकत में आया और रॉड्रिगो ड्यूटर्टे ताकत में आए, ये सब एब्सोल्यूट पावर पकड़ के बैठे थे। साउथ अफ्रीका में अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस के प्रोजेक्ट को डिस्ट्रॉय किया गया। तो कहीं ना कहीं सीरिया में जो इंटरनल वॉर हुआ, कहीं ना कहीं वो इसी थॉट प्रोसेस की वजह से हुआ। लोगों का सोशल और सिविक इक्वलिटी पे ध्यान नहीं है। At the same point of time लोग अपने खुद के डोमेस्टिक एजेंडा को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, जिसके चलते राइट विंग वाली थ्योरी वो है वो बहुत ज्यादा पॉपुलराइज हो रही है और ये प्रो डेमोक्रेसी फोर्सेस के लिए एक बहुत बड़ी हार है। ठीक है, तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई गई हैं। एक कह लो आइडियोलॉजिकल आर्टिकल है, जिस आइडियोलॉजिकल आर्टिकल में पूरी की पूरी स्वीडन की अप्रोच को क्वेश्चन किया गया। फिर नेक्स्ट बात करते हैं, रेंताला चंद्रशेखर साहब का आर्टिकल है, a word of advice on OTT and draft telecom bill. देखिए जो रेंताला चंद्रशेखर साहब हैं ये चेयरमैन हैं सेंटर फॉर डिजिटल फ्यूचर के, ये यहाँ पे क्या बोल रहे हैं। देखिए इंडियन टेलीकम्युनिकेशन बिल 2022, इसका ड्राफ्ट रिसेंटली रिलीज किया गया पब्लिक कमेंट्स के लिए। अब इस पर्टिकुलर ड्राफ्ट में जो टेलीकॉम सर्विसेज हैं वो तो इंक्लूडेड हैं ही। टेलीकॉम मतलब जियो हो गया, एयरटेल हो गया, वोडाफोन आइडिया हो गया, इस प्रकार के बीएसएनएल हो गया, ये टेलीकम्युनिकेशन बिल के एम्बेड के अंदर आएँगे। At the same point of time ओवर द टॉप सर्विसेज, चाहे वो कम्युनिकेशन सर्विस हो चाहे किसी और प्रकार की सर्विस हो, जैसे फॉर एग्जांपल अब व्हाट्सएप हो गया, तो व्हाट्सएप एक ओटीटी कम्युनिकेशन सर्विस है जो कि उसके थ्रू आप audio call, video call, message वगैरह भेज सकते हो। फ्लिपकार्ट की बात करो तो फ्लिपकार्ट टेक्निकली एक कम्युनिकेशन सर्विस नहीं है क्योंकि इस पे आप सामान खरीद रहे हो, लेकिन हाँ फ्लिपकार्ट में भी मैसेजिंग की सुविधा तो होती है। कल की डेट में आपका कुछ ऑर्डर गलत प्लेस हो गया तो मैसेजिंग के थ्रू आप अपनी क्वेरीज वगैरह डाल सकते हो, तो मैसेजिंग वाला एलिमेंट तो उसमें होता है। तो उस टेक्निकल डेफिनेशन के हिसाब से फ्लिपकार्ट भी ओटीटी कम्युनिकेशन में आ गया। तब बात यह है कि इन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को भी ये ड्राफ्ट इंडियन टेलीकम्युनिकेशन बिल 2022 के अंदर रखा गया है। तो इसका क्या मतलब ऑथर बोल रहे हैं? क्या ये बहुत बड़ी बात है? क्या ये चिंता की बात है या फिर हम इसको इग्नोर कर सकते हैं? क्या टेलीकॉम कंपनीज और ओटीटी टेक्नोलॉजी कंपनीज को एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म के अंदर रखना सही है? इसका एवरेज सिटीजन्स के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, इंडिया के डिजिटल इकोसिस्टम पे क्या फर्क पड़ेगा, इन सब चीजों की बात की जा रही है। अब भाई देखिए, ये जो इंक्लूजन हुआ है this has been by the principle of same service same rules. तो क्या ओटीटी सर्विसेज को और टेलीकॉम सर्विसेज को आप सेम बोल सकते हो? ऑथर बोल रहा है बिल्कुल नहीं बोल सकते, क्योंकि ओटीटी सर्विस उन बेसिक टेलीकॉम सर्विसेज पे आधारित है। जैसे कि अगर आपको व्हाट्सएप, जूम वगैरह इस्तेमाल करना है अपने फोन पे, तो सबसे पहले आपके फोन पे किसी पर्टिकुलर नेटवर्क का कनेक्शन होना चाहिए, सिम कार्ड होना चाहिए जिस पे इंटरनेट चलता हो। तो आपने एयरटेल का कनेक्शन लिया, उस पे इंटरनेट चलता है, तो उस इंटरनेट के आधार पर आप व्हाट्सएप, जूम वगैरह इंस्टॉल कर सकते हो और ओटीटी सर्विसेज को यूज कर सकते हो। लेकिन vice versa is not true, मतलब अगर आपको ओटीटी सर्विस यूज करनी है तो आपके पास टेलीकॉम सर्विस तो होनी ही चाहिए। बिना टेलीकॉम सर्विस के आप ओटीटी सर्विस यूज नहीं कर सकते। But vice versa is not true. Telecom services को इस्तेमाल करने के लिए phone calling, voice calling, messaging service, इसको इस्तेमाल करने के लिए ओटीटी की जरूरत नहीं है। तो ओटीटी इस्तेमाल करने के लिए टेलीकॉम सर्विसेज की जरूरत है, टेलीकॉम सर्विसेज इस्तेमाल करने के लिए ओटीटी की जरूरत नहीं है। तो आप दोनों को सेम नहीं बोल सकते। तो why telecom companies are pressurising government to categorise OTT as similar? उसका रीजन ये है कि भाई देखिए, अगर ओटीटी कंपनी को आप टेलीकम्युनिकेशन के एम्बिट में रखोगे तो होगा ये कि ओटीटी सर्विसेज को भी अपनी सर्विसेज चालू करने से पहले सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। अभी के लिए जो ओटीटी सर्विसेज है वो आपकी टेलीकम्युनिकेशन बिल के एम्बिट के अंदर नहीं आती, वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के एम्बिट के अंदर आती है। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के एम्बिट के अंदर आपको अपना धंधा शुरू करने से पहले लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। आप अपना धंधा शुरू कर सकते हो, लाइसेंस बाद में ले लो। मतलब आज की डेट में मान लो मुझे कोई ऐप खोलनी है तो वो ऐप मैं ओपन कर सकता हूं, मुझे सरकार से कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है।
हालाँकि सरकार ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के अंदर जो भी नियम कानून प्रोविजंस बनाए हैं उसको मुझे मानना पड़ेगा, लेकिन कल की डेट में मान लो मैं कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म खोलता हूँ और मैं आता हूँ ड्राफ्ट टेलीकम्युनिकेशन बिल के अंदर, तो उस केस में मुझे सरकार से प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी। इनफैक्ट ये जो टेलीकम्युनिकेशन प्लेयर है ना, बड़े-बड़े एयरटेल जैसे, वो चाहते ही नहीं कि ओटीटी सर्विसेज सामने आए, क्योंकि ओटीटी सर्विसेज हमको फ्री में ऑडियो कॉलिंग, वीडियो कॉलिंग जैसी सुविधाएँ प्रोवाइड कर देते हैं और उसके चलते जो पैसे की कमाई है नॉर्मल टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क की, वो बहुत हद तक इफेक्ट हो जाती है। तो नॉर्मल टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क इस समय पे चीजें ओटीटी नेटवर्क्स के लिए मुश्किल करना चाहती हैं। फिर एक मुद्दा तो है ही कि जो टेलीकॉम सर्विसेज है वो ये बोलती हैं कि भाई ये जो ओटीटी सर्विसेज है कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड करती हैं, हम भी कम्युनिकेशन प्रोवाइड करते हैं, तो उनको भी सिमिलरली रेगुलेट करिए। मतलब कि जो टेलीकॉम सर्विसेज है, आपका एयरटेल हो गया, आइडिया हो गया, जियो हो गया, ये कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं। ये बोलती हैं कि जो व्हाट्सएप जैसी ओटीटी है ये भी तो कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड कर रही है, तो बराबर रेगुलेशन होना चाहिए। लेकिन at the same point of time author ये पॉइंट आउट कर रहा है कि भाई ये जो फ्लिपकार्ट हो गया, ओला हो गया, मेक माई ट्रिप जैसे ओटीटी हो गया, ये कहाँ कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, ये तो एक अलग ही फील्ड की सर्विस प्रोवाइड कर रही है ना। लेकिन चूँकि इनके अंदर मैसेजिंग की सुविधा होती है, तो उस मैसेजिंग की सुविधा के बेसिस पे आप ये इन्फर कर लो कि ये भी कम्युनिकेशन सर्विसेज को बिलोंग करती हैं, उस आधार पे ये भी टेलीकॉम बिल के अंदर आती हैं, तो वो तो फिर धंधा मुश्किल से करने देने वाली बात हो गई ना। तो आगे आने वाले समय में किस हद तक ये ड्राफ्ट कम्युनिकेशन बिल इन ओटीटी के लिए काम करना मुश्किल कर देगा, ये अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन होगा जिसका जवाब हम अभी के लिए नहीं दे सकते। फिर आगे आने वाले समय में एक डिजिटल इंडिया एक्ट आएगा, तो वो डिजिटल इंडिया एक्ट के अंदर आप ओटीटी कम्युनिकेशन सर्विसेज को रख सकते हो। ओटीटी कम्युनिकेशन सर्विस को इस समय पर अगर आप ड्राफ्ट टेलीकॉम बिल के अंदर रख दोगे तो कहीं ना कहीं जो फाउंडेशनल स्टार्टअप इकोसिस्टम है ओटीटी का, वो इफेक्ट हो सकता है, कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, ऐसा कुछ यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर अगला आर्टिकल है the challenge of dressing without knowing where to go. तो भाई जर्नलिज्म में जो सिटी रिपोर्टर्स होते हैं, शुरुआत में उनको एक्चुअली में आइडिया नहीं होता है कि वो जिस जगह पे जिस तरीके की न्यूज़ को कवर करने के लिए जा रहे हैं वहाँ पे क्या अटायर पहन के जाएँ, बट उस अटायर को डिसाइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गलत जगह पे गलत अटायर एम्बेरसिंग हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक जगह पे वो राइट्स हो गए थे, लोगों की मौत हो गई थी, तो उसको कवर करने के लिए यहाँ पे जो टीवी रिपोर्टर थी वो गई, तो इन्होंने कलरफुल कपड़े पहन रखे थे, बट वहाँ जाके पहुँची तो सबने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे, मातम के कपड़े पहन रखे थे, तो इनको थोड़ा अजीब लगा। उसी प्रकार से आप कह लो आगे मतलब दो तीन जगह पे ये बता रही हैं कि एक पॉलिटिशियंस के साथ ये मिलने गई तो पॉलिटिशियंस के सामने जीन्स टी शर्ट पहन के मिलने चली गई, तो वो अजीब तरीके से देख रहा था। तो कुल मिला के यहाँ पे जर्नलिज्म के रिस्पेक्ट में बात की गई कि जर्नलिस्ट जब कहीं जाते हैं तो उनको ड्रेस कोड का ध्यान प्रॉपर तरीके से रखना पड़ता है। फिर recently disquiet in north east को लेकर एक आर्टिकल है, 22 नवंबर को मेघालय और आसाम के बॉर्डर पे एक फ्लेयर हो गया जिसमें 5 विलेजर्स की जान चली गई और एक आसाम के फॉरेस्ट गार्ड की मृत्यु हो गई।
अब ओवरऑल देखो तो आसाम से जो आसपास के स्टेट्स निकले हैं, चाहे मेघालय हो चाहे नागालैंड हो, कुछ ना कुछ वहां पे बवाल होता ही रहता है। मिजोरम के बॉर्डर पे भी रिसेंटली बवाल हुआ था। तो आसाम के जो आप कह लो फॉरेस्ट पर्सनल्स थे, उनका ये बोलना है कि हमको चारों तरफ से घेर लिया गया, तो चूंकि हमको चारों तरफ से घेर लिया गया इसलिए हमने यहाँ पे गोलियां चलाई, ठीक है ना। लेकिन at the same point of time Meghalaya का वर्जन ये है कि आसाम के फॉरेस्ट गार्ड मेघालय की जमीन के अंदर घुस के अनप्रोवोक्ड फायरिंग करने लगे, और दोनों ही स्टेट्स ने, आसाम मेघालय ने अपने अपनी जगहों पे एक इंक्वायरी इस पर्टिकुलर इंसिडेंट में शुरू कर दी है। मतलब नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे अंडरलाइंग कॉन्फ्लिक्ट है, एक मिसट्रस्ट की भावना है जिसको सॉल्व करना सरकार के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। आसाम मेघालय का पांच डिकेड पुराना बाउंड्री डिस्प्यूट है। अगर आप देखो तो मेघालय आसाम से निकल के एक फुल फ्लेज्ड स्टेट बन गया था 1972 में, 1970 में एक ऑटोनॉमस रीजन बन गया था। टोटल इनकी बाउंड्री पे 12 ऐसी लोकेशंस हैं जहां पे डिस्प्यूटेड बाउंड्रीज हैं, जिसमें से 6 का रेजोल्यूशन रिसेंटली हुआ था। आठ सौ चौरासी किलोमीटर की इनकी बाउंड्री, लगभग आठ सौ पिचासी किलोमीटर की, एट एटी फाइव किलोमीटर की, ठीक है। तो ये फ्लेयरअप्स अक्सर कर होते रहते हैं, और इस प्रकार के फ्लेयरअप्स केवल आसाम मेघालय के बीच में नहीं होते, आसाम का अरुणाचल प्रदेश के साथ, नागालैंड के साथ, मेघालय के साथ, मिजोरम के साथ। अभी देखो तो पिछले साल ही पुलिस फोर्स आसाम और मिजोरम के आपस में भिड़ गई, पांच लोग आसाम की साइड पे मर गए, डजन्स ऑफ लोग कॉन्फ्लिक्ट में मर चुके हैं नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स के इंटरनल बाउंड्रीज के चलते। मतलब ये जो ट्राइबल आइडेंटिटी है ना, ये ट्राइबल आइडेंटिटी नॉर्थ ईस्ट में इस हद तक डोमिनेंट है कि एक ही देश के अंदर रहते हैं, बट ट्राइबल आइडेंटिटी के आधार पर जमीन के ऊपर लड़ाई हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो आप समझ सकते हो कि इंडिविजुअल राज्य की सरकारों का और केंद्र की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का एक काम कितना मुश्किल है कि ये एक, एक ही कंट्री में एक भारतीय दूसरे भारतीय को मार रहा है। ये कम्युनिटीज किस हद तक ट्रेडिशनल हंटिंग, ग्रेजिंग और फार्मिंग ग्राउंड्स को लेकर आपस में बटी हुई हैं, ये सब बातें हमें इस प्रकार के इंसिडेंट से पता चलती हैं। ये नागा वाला मुद्दा तो आपको पता ही है। फिर next, India's Australia trade pact ratification is good but staying competitive is critical. तो भैया ऑस्ट्रेलिया के साथ पहली मेजर ट्रेड डील साइन की इंडिया ने पिछले साल। अब जब इंडिया ने साइन की थी तो उस समय पे स्कॉट मॉरिसन प्रधानमंत्री थे। आज की डेट में स्कॉट मॉरिसन अपोजिशन में बैठे हैं, प्रधानमंत्री एंथोनी एल्बनीज हैं। लेकिन एंथोनी एल्बनीज ने भी इंडिया के साथ ये जो इकोनॉमिक कॉपरेशन और ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ था इसको रेटिफाई कराया है। मतलब चाहे स्कॉट मॉरिसन की सरकार हो चाहे एंथोनी एल्बनीज की सरकार हो, इंडिया के साथ ऑस्ट्रेलिया के रिश्ते जरूरी हैं, ये वहां की रूलिंग पार्टी अपोजिशन हर कोई मानता है। कैनबेरा जो कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, वहां पे सब लोग इस बात से नाराज हैं कि ट्रेड को एज अ वेपन इस्तेमाल करता है चाइना और वो इंडिया को एक ज्यादा ट्रस्टवर्दी पार्टनर की तरह देखते हैं। तो इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट के थ्रू और कुछ और मैकेनिज्म के थ्रू, जैसे क्वाड में भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया एंगेज कर रहे हैं, फिर आप कह लो कि IPEF Indo Pacific Economic Forum में भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया एंगेज कर रहे हैं, trilateral supply chain resilience initiative में भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया एंगेज कर रहे हैं।
चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी में इंडिया का नाम निकल के आ रहा है और इस ईसीटीए के थ्रू इंडिया ऑस्ट्रेलिया का ये टारगेट है कि अभी जो 31 बिलियन डॉलर का बायलेटरल ट्रेड है इसको बढ़ा के 50 बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे। 98.3% ऑस्ट्रेलियन टैरिफ लाइन में इंडिया के प्रोडक्ट्स को जीरो ड्यूटी बेनिफिट्स मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया जो अपने 90% एक्सपोर्ट्स करता है इंडिया के अंदर, उसमें ऑस्ट्रेलिया को जीरो ड्यूटी बेनिफिट्स मिलेगा। तो इंडिया के प्रोडक्ट्स ऑस्ट्रेलियन मार्केट में और ऑस्ट्रेलिया के प्रोडक्ट्स इंडियन मार्केट में जीरो ड्यूटी पे बिकेंगे। और मैं बता दूं, ऑस्ट्रेलिया से बहुत इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल्स आते हैं, कोल हो, मेटल हो, वूल हो, ये इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल्स हैं। इंडियन मार्केट में इनकी बड़ी कीमत है। तो कल की डेट में अगर ये जीरो ड्यूटी पे इंडिया के अंदर आते हैं तो इंडिया के इंपोर्टर्स को सस्ते दाम पे अवेलेबल होंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हमें काफ़ी मदद मिलेगी। फिर इंडियन शेफ्स को, योगा ट्रेनर्स को एनुअल वीज़ा कोटाज मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया में। Post study work visa regime हो सकता है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा आसान हो जाए, ये भी टाइज को इंप्रूव करेगा। तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के साथ, यूके, ईयू, कनाडा सबके साथ अपने बायलेटरल टाइज बढ़ा रहा है और हमें बढ़ाने भी पड़ेंगे। हमने रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप जैसे प्रोग्राम्स, मल्टीलेटरल एग्रीमेंट्स को साइन नहीं किया है, तो बायलेटरली हमें एग्रीमेंट साइन करना ही पड़ेगा अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इंश्योर करने के लिए। तो ये था आज का एडिटोरियल और करंट डिस्कशन। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग लेक्चर को शेयर करें। Have a great day.